आता है।
तो इस समझ के संदर्भ में एक और रोशनी आपसे चाहते हैं। जब आपने सियासत शुरू की थी, वो अटल आडवाणी के दौर की पार्टी थी भाजपा। अब जब आप अपनी राजनीति के चरम बिंदु पर दिखाई देते हैं, पार्टी भी ज़बरदस्त ऊंचाई पर दिखाई देती है, ये नरेंद्र मोदी अमित शाह के दौर की भाजपा है। दोनों भाजपा में क्या अंतर है? कुछ आपने तो सीधे तौर पर जिया है दोनों दौर को, क्या महसूस करते हैं उस दौर में क्या था और इस दौर में क्या अलग है?
देखिए, आज चूंकि मैं तब बहुत मैं विद्यार्थी कार्यकर्ता था, अटल जी का, आडवाणी जी का जब चरम पर दौर चल रहा था,
जी। जी।
वह दौर भी एक दौर था और यह दौर एक अलग दौर है। इस दौर में आज भारतीय जनता पार्टी मोदी जी के नेतृत्व में केवल भारत की ही नहीं, दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी बन गई है। और मोदी जी के नेतृत्व में एक ऐसा हिंदुस्तान बन रहा है, एक ऐसा भारत बन रहा है जो भारत पूरी दुनिया को अब दिशा देने का भी काम कर रहा है। एक समय था जब वैश्विक मंचों पर भारत अपनी बात भी नहीं कह पाता था, कोई उसको गंभीरता से नहीं लेता था। पिछलग्गू भारत और दब्बू भारत की हमारी छवि बन गई थी। आज चाहे जी ट्वेंटी की अध्यक्षता हो, भारत सरकार के आ, मैं कहूँ आह्वान पर या उनकी पहल पर संयुक्त राष्ट्र संघ ने वर्ष 2023 को मिलेट वर्ष घोषित करना हो, अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की अध्यक्षता हो, रूस यूक्रेन युद्ध हो, चीन को मुंहतोड़ जवाब देना हो, सर्जिकल स्ट्राइक करनी हो, ये सारे मुद्दे ऐसे मुद्दे हैं कि आज दुनिया भारत का लोहा मान रही है और भारत को गंभीरता से ले रही है।
आप कह रहे हैं भारत को गंभीरता से ले रहे हैं, भारत का लोहा दुनिया मान रही है। देश के सबसे पुराने राजनीतिक दल के जो पूर्व अध्यक्ष हैं राहुल गांधी, वो बता रहे हैं कि देश बर्बादी के कगार पर जा रहा है, लोकतंत्र खत्म हो रहा है, आओ देश को संभालो। तो आपकी बात में और देश के सबसे पुराने राजनीतिक दल, देश का सबसे प्रभावी जो परिवार रहा है, वो तो खुल के बता रहा है कि देश बर्बाद हो रहा है।
देखिए, उस परिवार और उस पार्टी के नेता जो सबसे पुरानी पार्टी है,
जी,
उनकी जमीन यहाँ खिसक गई है, उनके पास जमीन नहीं है और पार्टी भी समाप्ति की ओर है। इसलिए अब वो, मैं समझता हूं कि किसी विदेशी एजेंडे पर वो काम शुरू उनका हो गया है और उनके बारे में है जिनकी फाउंडेशन को, उनके पिताजी के नाम से चलने वाले फाउंडेशन को जो हमारा घोर विरोधी चीन है, जो जगह जगह पर हमारे लिए कांटे बिछाने का काम करता है, उस देश से भी उनकी उसमें डोनेशन आता है। तो देश की जनता स्वयं समझ सकती होगी कि वो किस दिशा में जा रहे हैं। और पूरी दुनिया आज भारत को जो है कह रही है कि भारत आज समर्थ भारत, शक्तिशाली भारत, समरस भारत। और दुनिया भी भारत का जब बजट आ रहा है, उस बजट से अपेक्षा रख रही है कि कैसा बजट आएगा। पूरी दुनिया के अंदर साख बढ़ रही है। ऐसे समय में इस प्रकार का बयान देना और इस प्रकार का बयान वो उस पार्टी के नेता दे रहे हैं, उस परिवार के जिनके पूर्वजों ने इस देश के अंदर आपातकाल लगाने का काम किया था, लोगों को जेलों के अंदर भरने का काम किया था। ये बड़ा हास्यप्रद है। ये उनकी बुद्धि पर मुझे तरस आता है कि उस धरती पर जाकर कह रहे हैं जिन्होंने हमारे देश के अंदर कई बरसों तक देश को गुलाम बनाकर रखा। शर्मनाक है, जितनी निंदा की जाए उतना कम है।
तो शर्मनाक मानते हैं इस बात को। अब हम वापस आते हैं मुख्यमंत्री pushkar singh dhami जी से बात करने के लिए। प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में देश बहुत आगे बढ़ रहा है, उसमें धामी जी के नेतृत्व में उत्तराखंड क्या योगदान दे रहा है? केवल केंद्र से मदद मांग रहा है या कुछ ऐसा करके दे रहा है जिससे लगे कि मोदी जी के हाथ मजबूत हो रहे हैं?
मोदी जी जो एक मैं कहूं कि राम सेतु बना रहे हैं, उस राम सेतु में जो योगदान भगवान राम जब राम सेतु का निर्माण कर रहे थे, गिलहरी जो योगदान दे रही थी, वो जो छिद्र थे उन छिद्रों को।